हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर और यूनिक सा डिज़ाइन लेकर आए हैं। ये जो डिज़ाइन है देखने में जितना खूबसूरत लगता है उतना ही बनाने में ये आसान भी है। लेकिन आपको लग रहा होगा कि कैसे बनाया है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पेपर का टुकड़ा लिया है। इस पेपर के टुकड़े की जो लंबाई है वो हमने तकरीबन पौने दो इंच के करीब ली है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमारी एक इंच है। हमने इस तरह पत्ती के आकार में इसको कट कर लिया है। इसको मैंने इस तरह फोल्ड करके इस तरह गोल में काट लिया, एक पत्ती का आकार आ गया। इस तरह हमने पेस्टिंग वाली एक बुकरम ले लेनी है। पेस्टिंग वाली बुकरम के ऊपर हम इसको इस तरह ड्रॉ कर लेते हैं। पंद्रह से बीस पत्तियां इस तरह ड्रॉ कर लें और इसकी कटिंग कर लें। ये पत्ती आपने ज़रूर कट करनी है पेपर के ऊपर, तभी ये साइज़ बिल्कुल इक्वल आ पाएगा। अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये जो बुकरम है वो आप पेस्टिंग वाली यूज़ करें तो आपका डिज़ाइन बहुत आसानी से बनेगा। इस तरह हमने ये पत्तियां सारी कट कर ली हैं। अब इनको साइड में कर देते हैं। अब हम बॉटम वाला कपड़ा लेते हैं, जो हमारा बॉटम का कपड़ा है उसके ऊपर रख के इसको पेस्ट कर लेना है। अब पेस्टिंग वाली बुकरम होने का फ़ायदा यही रहेगा कि सिलाइयाँ आपको ज़्यादा नहीं लगानी पड़ेंगी। और इस तरह मैंने इसको पेस्ट कर लिया है। पेस्ट करने के बाद दो पॉइंट का मार्जिन देते हुए कपड़े का हम इस तरह से कट कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम इसको कट कर देते हैं। अब एक्स्ट्रा कपड़े के ऊपर हम इस तरह ग्लू स्टिक से ग्लू लगा देते हैं, चारों तरफ इस तरह लगा देंगे। और अब हम इस तरह इसको फोल्ड करेंगे। जब हम फोल्ड करेंगे ये आसानी से फोल्ड हो जाएगा। यहाँ पे फेविकोल का यूज़ ना करें, ये जो ग्लू स्टिक होती है इसका यूज़ करेंगे तो बहुत आसान रहेगा आपको, क्योंकि फेविकोल को सूखने में टाइम लगता है, ये जल्दी से चिपक जाएगा। अब हमने इसको इस तरह फोल्ड किया है। अब सारी पत्तियाँ हमने इसी तरह बनाकर अपनी रेडी कर लेनी है। तो लीजिए, सारी पत्तियां हमने बना ली हैं, ये सूख भी गई हैं साथ ही साथ और ये रेडी हैं। अब हम इनको साइड में करेंगे। और यहाँ पे हमने एक पेपर का टुकड़ा लिया है, इसकी जो चौड़ाई है वो चार से सवा चार इंच ली है और यहाँ पे लंबाई आपने अपने बॉटम के हिसाब से ले लेनी है। और इसी नाप का हमने यहाँ पे टिश्यू का कपड़ा लिया है, इसके ऊपर रखते हुए इसको सिल देंगे। दोनों तरफ से आपने इसको सिल देना है। और यहाँ पे एक डोरी ली है, ये हमारी गोटा पट्टी वाली गुच्छी होती है जो वो ली है। इसको हम इस तरह अपनी बॉबिन के अंदर लपेट लेंगे। एक्स्ट्रा इसको कट कर देते हैं और इसको हमने हाथों से ही लपेट लेना है तो इजीली लिपट जाता है। अगर आप मशीन से करेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन अगर आप इस तरह हाथों से करते हैं तो ये बड़ा आसान रहता है, इसमें कोई फिर झोल वगैरह भी नहीं आएगा। तो इस तरह हमने इसको लपेट दिया है पूरी बॉबिन पे। इस तरह की आपने तीन से चार बॉबिन भर के रख लेनी है इस डिज़ाइन के लिए। अब हम इसको एक पिन लगा के ऐसे रोक लेंगे ताकि ये खुले ना, और इसको यहाँ से कट कर देते हैं। लीजिए, एक बॉबिन हमारी भर गई है। इसी तरह की आपने चार से पाँच बॉबिन भर लेनी है और आपकी दोनों साइड बॉटम का डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इस तरह भरी हैं बॉबिन्स। अब हम इनको एक जो अपनी डिब्बी होती है उसके अंदर कैसे डालेंगे, ये जो नट होता है हमारा उसको हमने खोल लेना है।
ये नट है जो इसको हमने ढीला पड़, ढीला कर लेना है, बाहर नहीं निकालना है, ढीला करना है। और ये जो पत्ती है ये काफ़ी लूज़ हो जाएगी। ये देखिए काफ़ी लूज़ हो गई है। अब हम इसको डिब्बी को इसके अंदर डालेंगे, फिरकी को। अब इसको इसके अंदर से निकालते हुए जहाँ से हम धागा निकालते हैं वैसे ही इसको निकाल लेना है और लीजिए ये हमारा इस तरह सेटल हो जाएगा। और अगर लगे कि थोड़ा टाइट है, थोड़ा सा और ढीला कर लें। लीजिए ये खींच रहा है बड़ी आसानी से। एक्स्ट्रा को हम कट कर देते हैं और इसको अब हमने मशीन के नीचे लगाना है। तो ये जो है कपड़े के ऊपर रखते हुए देखिए मैंने इस तरह सिलाई लगा ली है। पेपर के ऊपर जो हमारा टिश्यू का कपड़ा था उसको जोड़ लिया है। अब हमने ये जो हमारी बॉबिन वाली फिरकी है इसको हमने नीचे लगा देना है मशीन के, जैसे हम लगाते ही हैं। और ये टेंशन होती है, इस टेंशन को अब हमने टाइट करना है। नीचे का धागा ढीला रहेगा, ऊपर का धागा हमारा टाइट रहेगा। अब हम इसको इस तरह धागे की हेल्प से ऊपर निकाल लेते हैं और निकाल के इस तरह साइड में कर लेंगे। तो नीचे वाला जो गोटा पट्टी वाला हिस्सा है वो काफ़ी ढीला होना चाहिए, तभी ये डिज़ाइन अच्छा बनेगा। ऊपर वाला काफ़ी टाइट होना चाहिए। अब हमने टिश्यू वाला कपड़ा नीचे रख दिया है, पेपर वाला हिस्सा अपनी तरफ रखा है, यानी कि इसको उल्टा रखा है। अब हम इसको ऐसे सिलेंगे। अब ऊपर की तरफ तो हमारा धागा आएगा सिंपल वाला और नीचे की तरफ हमारी गोटा पट्टी आएगी। तो ये हमारी जो गोटा पट्टी है वो टिश्यू वाली साइड में होनी चाहिए। हल्का सा इसको खींच लेंगे, खींचते हुए फिर दोबारा से हम आधे से पौने इंच का गैप देते हुए इसको सिल देंगे। ये जो गैप है वो आप अपनी मर्जी के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह की ये सिलाई लग जाएगी और इसी तरह सिलते हुए अब पूरी पट्टी को हम रेडी कर लेते हैं। पूरी पट्टी में हमने इसी तरह सिलाइयाँ लगानी है। और अगर आपका धागा बीच में जैसे गोटा पट्टी ख़त्म हो जाती है तो आपने सिलाई बीच में नहीं छोड़नी है, इसको खोल देना है और बिल्कुल नए तरीके नए सिरे से सिलाई को शुरू करना है। तो लीजिए ये हमारी सारी सिलाइयाँ लग गई हैं और अब हम इसको बीच में से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके आधे का निशान आपने बना लेना है। तो मैंने हाफ का निशान इस तरह रख लिया है। ये हमारी जो लाइन है ये हाफ का निशान है। अब हमने इस तरह ये पत्तियाँ ले लेनी हैं। ये हमने सारी पत्तियाँ ले ली हैं। यहाँ पे चार पत्तियाँ लेंगे पहले, चार पत्तियों से एक डिज़ाइन हमारा कंप्लीट होगा। इस तरह रखेंगे इनको, जैसे एक फ्लावर होता है, फ्लावर की तरह इनको ऐसे रखना है और सिल देना है। सिलने का तरीका आपको मैं बताऊंगी। अगर आप कोई भी वीडियो आप हमारी देखते हैं उसको प्लीज़ कंप्लीट देखा करें तो डिज़ाइन आपको अच्छी तरह समझ आएगा। और जो लोग आज हमारे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और ये भी ज़रूर बताएं कि आपको हमारे डिज़ाइन कैसे लगते हैं। तो इस तरह हमने हाफ के निशान में बिल्कुल मिडल में रखते हुए एक पत्ती को इस तरह जोड़ दिया है। तो इस तरह हमने इसको जोड़ देना है बिल्कुल किनारे किनारे भी सिलाई लगाते हुए। तो ये एक पत्ती हमारी जुड़ गई है। अब इसके साथ हम दूसरी पत्ती रखेंगे। ऐसे ही रखते हुए हमने पूरे में इनको जोड़ लेना है। पहले चार का फूल बनाना है, फिर दोबारा चार का फूल बनाना है। इसी तरह ये सारे फूल रेडी हो जाएंगे। फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका लुक कैसा आएगा।
तो लीजिए, ये सारी पत्तियाँ हमने इस तरह जोड़ दी हैं। देख सकते हैं कितना सुंदर ये लग रहा है। अब हमने वाइट कलर का धागा भर लिया है ऊपर की तरफ। नीचे आप जो मर्जी रखें, लेकिन ऊपर की तरफ वाइट धागा भर लेना है। और इस तरह हम छोटी से बड़ी सिलाई लगाएंगे, पहले बड़ी लगाएंगे फिर बीच में छोटी लगाएंगे। जैसे पत्ती के बीच में लाइनें होती हैं, इसी तरह फ्लावर के बीच में होते हैं जो, उसी तरह हमने इसको बनाना है। तो इस तरह हम इसको ड्रॉ कर रहे हैं वाइट धागे के साथ। तो इसी तरह हमने पूरे में इसको इस तरह सिल देना है और एक्स्ट्रा धागे की जो है वो आपने बीच बीच में जो है कटिंग कर देनी है, कोई धागा एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह हमने एक एक फ्लावर को सिल दिया है। ऐसे ही पूरे को सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। लीजिए, सारे में हमने वाइट धागे से ये क्रिएटिविटी कर दी है और देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब हमने क्या किया है, बॉटम ले लेनी है अपनी और इसके ऊपर इस तरह गोटा पट्टी वाली जो लेस होती है उसको रखते हुए सिल देना है। ये लेस मैंने इस टाइम उल्टी रखी है। लेस आपने कोई भी लेनी है तो इस तरह उल्टी रखेंगे, बॉटम सीधी है हमारी, लेस उल्टी है। और अब हम इस डिज़ाइन को इस तरह नीचे रखेंगे और जो हमारा बॉटम का है इसको ऊपर रखते हुए इसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई और लगा देंगे। तो इस तरह हमने इसको जोड़ देना है। ये हमारा जुड़ गया है। अब हम इसको इस तरह सीधा कर लेंगे। सीधा करके इस तरह दबाव की सिलाई लगाएंगे तो ये जो हमारी समोसा लेस है, गोटा पट्टी वाली लेस है, वो इस तरह अंदर की तरफ निकलेगी तो बहुत सुंदर लगेगी। अभी हम एक पट्टी लेते हैं और ये हमारी पट्टी की चौड़ाई ढाई इंच है और लंबाई हमारी बॉटम के हिसाब से है। इसको नीचे रखते हुए एक सिलाई इस तरह लगा देते हैं। सिलाई लगाने के बाद हमने इसको इस तरह फोल्ड कर लेना है बाहर की तरफ और एक दबाव की सिलाई भी लगा देनी है। अब हम फिर वही वाली लेस लेते हैं जो हमने समोसा लेस ली है, इसको हम इसकी फोल्डिंग में देंगे। ऐसे हम फोल्ड कर लेंगे इसको। फोल्ड करते हुए इसके अंदर इसको डालेंगे और इस तरह स्टिच कर देंगे। हमारे जो ये कॉर्नर्स हैं बस हमने वही दिखाने हैं, बाकी के सारे अंदर चले जाएंगे। तो ये सिलाई हम हमारी इस तरह लग जाएगी।
तो लीजिए, ये हमारा डिज़ाइन इस तरह कंप्लीट हो गया है। इस तरह इसको कट कर देते हैं। कट करने के बाद हमने इसके जो अंदर का पेपर है वो भी सारा निकाल देना है। तो इसको हम इस तरह उल्टा करेंगे और इसका पेपर सारा निकाल देंगे। पेपर निकाल के फिर मैं आपको इसकी फिनिशिंग दिखाती हूँ कितनी बढ़िया आई है। तो लीजिए, ये डिज़ाइन हमारा अब कंप्लीट है। अगर आप इसमें थोड़ा सा और डिज़ाइन को अच्छा निखारना चाहते हैं तो एक थोड़ा सा काम और कर सकते हैं। अगर हम इस तरह फोल्ड करेंगे इसको तो ये ऐसा डिज़ाइन दिखेगा। आप पाकिस्तानी सूट बना रहे हैं तो उसके घेरे में, प्लाजो में, बाजू में बनाइए तो ये बहुत ही ज़बरदस्त लगता है देखने में। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह रखते हुए इसके ऊपर ग्लू लगा के छोटे-छोटे फ्लावर चिपका देते हैं। यहाँ पे आप कोई भी किसी भी तरह के फ्लावर चिपका सकते हैं। मेरे पास वाइट कलर के छोटे-छोटे फ्लावर हैं, उनको हम इस तरह इसके ऊपर लगाकर सुखा लेंगे। इस तरह हम इसके ऊपर जोड़ लेते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई मोती लगाना चाहते हैं तो मोती भी लगा सकते हैं। तो लीजिए, ये डिज़ाइन हमारा बनकर बहुत ही सुंदर तैयार हुआ है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलते हैं किसी नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा।